आकाश में कभी कभी एक और से दूसरी और अत्यन्त वेक्स से जाते हुए अथ्वा प्रिथ्वी पर गिटते हुई जो पिंड दिखाई देते हैं उन्हें उलका और साधारन बोलचान में टूपता हुआ तारा कहते हैं वुलकाओं का जो अन्स वायू मंडल में चलने से बचकर प्रिथ्वी तक पहुशता है उसे वुलका पिंड करते हैं मेग्ञानिक दृष्टी से इनका महत तो बहुत अधिक होता है क्योंकि इनके अध्यान से हमें यह भी पता चलता है कि भू मंडली वाता वरेंड में आकास से आयोए पदात पर क्या-क्या प्रतिक्रया होती है इस प्रकार ये पिंड प्रमान विद्या और भूव ज्यान के भी संपर्ख स्थाप्पित करते हैं एक 40 साल के सक्स की आस्मान से उल्का-पिंड गिरने पर मौत गईगटना तमिलनाडू के वैल लौर सहर की है यहां एक इंज्डेरिंग कॉलेज में आस्मान से उल्का-पिंड गिरा इसके गिरने का धमाका इतना तेज़ था कि पास खड़े एक ड्राइवर की मौत हो गई बगल में ही एक बस खड़ी थी जिसके सीशे चूर चूर हो गए अठारवी सताब्दी के उत्तराव में डी ट्रॉली नामक दाशनिक ने इटली में गले हुए उलकर पिंट का वर्णन करते हुए यह विचार प्रकट किया कि वह खमंडल से टूपते हुए तारों की रूप में आया होगा तिन्तु किसी ने भी इस बात पर ध्याद नहीं दि प्रकट एक उलका पिंट का अध्यन करते हुए यह से धान प्रस्तावित किया कि यह पिंट खमंडल के प्रतिनीधी होते हैं पर इस बार भी यह विचार तुरत स्विकार नहीं किया गया सन 1803 इसवी में फ्रांस में ला एंगिली स्थान पर उलका पिंटो की एक बहुत बड़ी बारिश हुई जिसमें अन्गिना छोटे बड़ी पत्थर गिरे और उनमें से दो-तीन हजार इखट्टे भी किये गए विज्ञान की फ्रांसीची एकेडमी ने इस रिष्टी की पुरी छानमिंग की और अन्त में किसी को भी यह संदिश नहीं रहा कि उलका पिंट वस्तुतर खमंडल से ही प्रिट्वी पर आते हैं उनका पिंडो की उत्पत्ती का विश्य बहुती विवारासपाद है जिस विश्य पर अनेकमत समय समय पर प्रस्तावित हुए जिनमें से उच में इन्हें प्रिथ्वी चंत्रमा, सूर्य और धूम के दूप का अन्स माना गया एक अती मान्य मत के नुसार, इनकी उत्पत्ती एक ऐसे ग्रह से हुई जो अब पूनतय नश्ट हो गया है इस विश्यार में यह कल्पना की जाती है कि चीनकाल में मंगल के आकार का एक ग्रह रहा होगा जो किसी दूसरे बड़े ग्रह के अत्यर समीप आ जाने पर इसी दूसरे ग्रह से टकरा कर विनश्ट हो गया होगा इसमें अर्भों की संख्या में छूटे बड़े खंड मनी जो उलका के रूप में खमंडल में विचर कर रहे है इस मत के नुसर धात्विक उलका उस कल्पित ग्रह का केंडरी भाग तथा आस्मिक उलका उपरी प्रश्ट निरूपित करते हैं जब भी इस कल्पना से उलका पिड्डों के अनेक लच्छडों की व्याक्या हो जाती है फिर भी अनेक बाते अन्बुझी पहली रह जाती है तो यह मत मानने नहीं हुआ उलका पिड्ड की बारिस क्या होती है यह क्यों होती है इसको इंग्लिज में लियोन मिटीरियर सावर कहते है प्रत्य वर्श्ट सत्रा थारा नौंबर को प्रिथ्वी के आकास में होने वाली खगुली घटना है इसमें सेकडों उलका पिड्ड धर्ति की ओन गिरते हैं और यह्योमंडल में हुँच कर जर उठते हैं चत्था कुछ ही सेकेंडों मीस माफट हो जाती है यह घटना आकास में होने वाली दिवाली की आतिसबादी सी प्रिदित होती है यह घटना क्यों होती है इस घटना का क्या कारण है हम आगे बताते हैं इस घटना का कारण धूम केतु टेमपल टटल द्वारा पीछे छोड़े गए मलवे के मार्ग से प्रिद्वी का गुजरना है 17-18 नवंबर को जब प्रिद्वी अपने परिक्रमन पत से गुजरते हुए इस इस्थल पर पहुंसती है तम मलवे के हजारों टुकडे प्रिद्वी के गुर्त्वा करण सक्ती से आकरिष्ट होकर प्रिद्वी की तरफ गिर्प पड़ते हैं जब कोई भी उलका बिंट प्रि उलका विष्टी का रूप ले लेते हैं और इसे हम उलका पिंट की बारिस कहते हैं यह वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए और इस पीजिए को सब्सक्राइब करना ना बूलिए